हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने channel technical India S M M K में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं यूपी स्कॉलरशिप के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि final print नहीं निकल रहा है, तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे कि फाइनल प्रिंट क्यों नहीं निकल रहा है और निकलेगा तो कब तक निकलेगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो इस रेड आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस बेल आइकन को दबा लीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम वीडियोज़ अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरा एक फॉर्म रखा हुआ था फिर मेरे फ्रेंड का, उस फॉर्म को मैंने बीस दिन पहले करीब भरा था। तो आज की इस वीडियो में मैं उसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ, क्योंकि वो फॉर्म मैंने उसका फाइनल सबमिट कर दिया था मगर final print नहीं निकल रहा था। तो अब उसका फाइनल प्रिंट निकल चुका है, तो मैं आपको लेके चलता हूँ उस फॉर्म की तरफ और पूरा लॉगिन करके बताऊँगा किस तरह से लॉगिन करना है और किस तरह से final print निकालना है। और अगर आपका नहीं निकला तो मे भी एक दो दिन में निकल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब क्रोम ब्राउज़र की तरफ चलते हैं और देखते हैं किस तरह से लॉगिन करना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गूगल खोल लिया है और क्रोम ब्राउज़र में मैंने ओपन कर रखा है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ यूपी स्कॉलरशिप, ठीक है। जैसे यूपी स्कॉलरशिप डालेंगे, जो पहला लिंक मिलेगा scholarship dot U P dot N I C dot in, इस पर आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि ये ऑफिशियल वेबसाइट है स्कॉलरशिप की, ठीक है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे राइट साइड में थ्री डॉट्स नजर आएंगे, आपको इस पर क्लिक कर देना और यहाँ से डेस्कटॉप साइट ओपन कर देनी है, ठीक है। क्योंकि बहुत से पेजेस नहीं खुलते तो इससे करने से वो पेजेस आसानी से खुल जाते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये वेबसाइट खुल चुकी है स्कॉलरशिप की ऑफिशियल। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम आपको लग सकता है क्योंकि सर्वर काफ़ी डाउन चल रहा है वेबसाइट का, ठीक है। तो आपको यहाँ पे स्टूडेंट वाले आइकन पर क्लिक करना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आपको पहले बता दूं कि जो वेबसाइट है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रही है, क्योंकि इस टाइम सर्वर काफ़ी ज़्यादा डाउन है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स फॉर्म फिल कर रहे हैं और प्रिंट जो है final print भी नहीं निकल रहा है, वो यही प्रॉब्लम है, ठीक है ना। तो अभी इसे ओपन होने देते हैं। सो फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे खुल चुका है और उसके बाद यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, फ्रेश का और रिन्यूअल का। अगर आपने फ्रेश फॉर्म फिल किया है तो आपको फ्रेश वाले आइकन पर क्लिक करना है और अगर आप रिन्यूअल स्टूडेंट है तो आपको रिन्यूअल पर क्लिक करना है, ठीक है। जो मैं फॉर्म आपको दिखाने जा रहा हूँ वो है post matric other than inter का और फ्रेश फॉर्म है, ठीक है। तो हम यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ओपन हो चुका है और आपको एक बात बता दूं कि यहाँ पे जो सर्विस है वो बहुत ज़्यादा डाउन चल रही है, बार बार लिखा हुआ आ रहा है कि सर्विस is unavailable, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दो हज़ार उन्नीस बीस की रजिस्ट्रेशन संख्या भर देता हूँ जो मैंने वहाँ पे फिल की थी और मतलब जो मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर मिला था, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हमें डाल देनी है डेट ऑफ बर्थ, जो आपकी जन्म तिथि है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं वीडियो पॉज करता हूँ ड्यू टू प्राइवेसी, क्योंकि ये मेरा पर्सनल डेटा है और किसी का पर्सनल डेटा मैं किसी को नहीं देना चाहता, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्म मेरे फ्रेंड का है। यहाँ पर मैंने डिटेल सब फिल कर दी है और मुझे अब यहाँ पे कर देना है सबमिट पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम अब सबमिट कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपका जो ये पेज होगा वो ओपन हो जाएगा लॉग इन होके, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं।
देखिए यहाँ पे फिर से लिखा हुआ गया the service is unavailable. तो हम रिफ्रेश कर देते हैं, हमने सारी डिटेल्स ऑलरेडी फिल कर रखी हैं तो वो ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पर फॉर्म हो चुका है ओपन और देखिए यहाँ पे आपको सामने लिखा हुआ आ रहा है आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ क्लिक करें। तो यहाँ पर अभी आपको बता दूँ कि स्टेटस आप लोग चेक नहीं कर सकते हैं और जो मेन है वो वहाँ पे आपको दिखा देता। देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मैंने कर दिया था, स्लिप भी प्रिंट कर दी थी, ये सब चीज़ें मैंने कर दी थी। और प्रारंभिक परीक्षा के बाद आवेदन पत्र को संशोधित करें, ये मैंने करीब पंद्रह दिन पहले अप्रॉक्सीमेटली किया था, पंद्रह से बीस दिन पहले। और उसके बाद देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन भी आ गया, संस्था में जमा करने हेतु आवेदन प्रिंट करें, ठीक है। और जिन लोगों का अभी नहीं आया है उनके बारे में अगर बात करें तो मे भी उनका भी एक हफ्ते के अंदर अंदर आ जाएगा और शायद डेट बढ़ सकती है स्कॉलरशिप की, क्योंकि जो साइट का सर्वर है वो बहुत ही ज़्यादा डाउन चल रहा है, ठीक है। तो मैं अब आपको दिखा देता हूँ final print खोल के। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, संस्था में जमा करने हेतु आवेदन प्रिंट करें। तो इसके बाद जो हमारा पेज है, जो हमारा क्या कहते हैं फॉर्म है, वो ओपन हो जाएगा। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर फॉर्म हो चुका है ओपन और देखिए आप छाप तारीख आ रही है तीस तारीख नवा महीना दो हज़ार उन्नीस। और ये सारी डिटेल्स जो है वो मैंने इसलिए हाइड कर रखी है क्योंकि भाई ये पर्सनल डेटा और इसे मैं नहीं दिखा सकता, ठीक है ना। और देखिए सारी चीज़ें मेरी बेसिक जो है डिटेल्स हैं। और अब इसको यहाँ मैं यहाँ पर नीचे जाके इसका प्रिंट निकलवा के और कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स के साथ कॉलेज में जमा कर दूँगा और कॉलेज से फॉरवर्ड करा देंगे हम form. So friends I think आपको ये समझ में आ गया होगा कि अगर आपका final print नहीं निकला है तो मे बी निकल जाएगा एक आध हफ्ते दो हफ्ते के अंदर अंदर, ठीक है। मतलब दस तारीख से पहले पहले निकल जाएगा। और अगर दस तारीख से पहले नहीं निकलता तो डेट हंड्रेड परसेंट उम्मीद है बढ़ने की, मगर कंफर्म भी नहीं। सो फ्रेंड्स I think आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। और अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप comment section में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। Instagram पर फॉलो नहीं कर रखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Instagram का, वहाँ पर जाकर आप वहाँ पर भी कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you friends, have a nice day.